इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। P Zide 750 tablet एक एंटीबायोटिक है जो एंटी ट्यूबरक्लोसिस ड्रग्स के नाम से जानी जाने वाली दवाओं की श्रेणी से संबंधित है। इसका उपयोग टीबी के इलाज में किया जाता है। यह एक संक्रामक रोग है जो मुख्य रूप से फेफड़ों और कुछ मामलों में शरीर के अन्य भागों को प्रभावित करता है। P Zide 750 tablet को ट्यूबरक्लोसिस की कम से कम एक दवा के कॉम्बिनेशन में दिया जाता है। यह कारण बनने वाले बैक्टीरिया को मारकर काम करता है। डॉक्टर द्वारा दी गई खुराक और अवधि अनुसार ही इसका इस्तेमाल किया जाना चाहिए। इस दवा को खाने के साथ या बिना खाए लिया जा सकता है। खुराक छूटने से बचने के लिए इसे रोज एक निश्चित समय पर लिया जा सकता है। बेहतर महसूस होने के बावजूद भी दवा की कोई खुराक ना छोड़ें और इलाज का कोर्स पूरा खत्म करें। जल्दी बंद कर देने से इलाज असफल हो सकता है और साइड इफ़ेक्ट भी बढ़ सकते हैं। कृपया अपने डॉक्टर को अपने वज़न में किसी भी बदलाव के बारे में जानने दें, क्योंकि इस दवा की खुराक किसी व्यक्ति के समग्र शरीर के वज़न पर निर्भर करती है। वज़न में किसी भी तरह के बदलाव आने से खुराक में बदलाव की आवश्यकता पड़ सकती है। अगर आप एक खुराक लेना भूल जाते हैं तो जितनी जल्दी याद आए वो खुराक लें। हालांकि अगर अगली खुराक का समय हो गया है तो छूटी हुई खुराक को छोड़ दें और नियमित समय पर अगली खुराक लें। Dose को दुगुना करके न लें, क्योंकि ऐसा करने से साइड इफ़ेक्ट बढ़ सकते हैं। अगर आपको पीलिया के लक्षण दें, अर्थात आंखों या त्वचा का पीला होना, गहरे रंग का पेशाब आना, पेट दर्द या जोड़ों का दर्द, तो अपने डॉक्टर को बताएं। इस दवा के साइड इफ़ेक्ट के रूप में आप हेपेटाइटिस यानी कि लिवर का वायरल संक्रमण, लीवर एंजाइम में बढ़ जाना और जोड़ों का दर्द से भी प्रभावित हो सकते हैं। कृपया डॉक्टर से परामर्श लें, क्योंकि इन Side effects के लिए मेडिकल सहायता की आवश्यकता होती है और खुराक में बदलाव की ज़रूरत पड़ सकती है। इस दवा से इलाज के दौरान आपका डॉक्टर आपके लिवर फंक्शन की निगरानी कर सकता है। शराब पीने से बचें, क्योंकि इससे लिवर पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ सकता है। गर्भवती या स्तनपान कराने वाली महिलाओं को इस दवा का उपयोग करने से पहले डॉक्टर से परामर्श करना चाहिए। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।